असलाम लेकुम डियो स्टूडेंट्स, क्लास 7, English, टॉपिक हमारा है ग्लोबल वार्मिंग इन क्लाइमेट चेंज, प्रीवेस लेक्ट्रम हम पेज नंबर 60 पेज की रिडिन जो कर रहे थे, जिसने हमने देखा था कि ग्लोबल वार्मिंग के जो डिफरेंट काजीज हैं जिन कुछ ऐसे फसे täll अठिज नेट्रल है और कुछ ऐसे हों घ्लोब वार्मिंग और धनेचर साही सब्सक्राइभा सी. अब यह वो तमाम एक्टिविटीज हैं वो तमाम चीज़े हैं जिसके वाइसे डे बर डे ग्लोबल वार्मिंग जो इंक्रीज और तिजारी और क्लाइमेट चेंज दोनों पर एफेक्ट हो रहा है तो इसके साथ वाद में लास्ने देख था कि अब इसके जो एक्स्ट्रीम कॉंसिक्वेंसी सामने आएंगे आफ्टर फ्यू येर्ज वो यह है कि इससे जो डाइवरियन है हमारी एक तो हीमन जो माइग्रेशन है दूसरा अनिमल माइग्रेशन है और तीसरा जो इस्यो होगा कहत के खाने पीने की कमी हो जाएगी वसायल की कमी हो जाएगी ये तमाम चीज़ें वो एफेक्ट करती है आप पेज नमबर 61 पे आज हम आगे नेक्स्ट रीडिंग करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि हम इसको कैसी ओवरकाम कर सकते हैं इंफेक्ट ग्लोबल वार्मिंग इस इस फ्रेटनिंग दा अर्थ फ्यूचर करें के हकीकत में जो ग्लोबल वार्मिंग है ये हमारी जमीन का जो फ्यूचर है उसके लिए एक थ्रेट यानिके खत्रे के एक वज़ा है दराइस इन टेम्परेचर इस नाट ओनली हार्मिंग लैंड लैंड लाइफ वाट ओशन ल फ्यूचर इन टेम्परेचर और अपर ये एक थ्यूचर भी अपने एक प्रोसेस नहीं जागरा है के टेम्परेचर नाट ने के वज़ीन के वाट आप हो ओ एंड जो तो उसकाती एफ लोगवी एक वाट सोड़ोंग हैं डियू ट्रॉचर वाल्स तीम्परेचर बढ़ने क वो खत्म होती जा रही है जैसे बरफानी चीटे हैं लूम्डिया है नूंकुते या जो भी वहर पे जानवर है बरफ के जो अंदर रहने या बरफानी लाकुल रहने वाले जो चीज़ें जानवर है उनके उपर बहुत ज्यादा एफेक्ट हो रहा है गलोबाल्मिंग एस ग्लोबल प्राप्लम गलोबल बार्मिंग कहने के पूरी दुनिया का मसला है डैट नीन सु भी अड्रैस्ट इमीजेटली जिसको जल्ड ही हल करने की ज़ूरत है वी खांट श्टॉप इस पिनामना एट वान्स कहने को हम इस मसले को एक ही वकत में हद़् नहीं सकते हैं, but it can be slowed down, यह आहस्ता से यानि कि वकत के साथ साथ यह बहतर होगा, to slow it down, every individual on this planet needs to take some measure, करना कि इसको कम करने के लिए, इसको कम करने के लिए, समीन पर रहने वाले हर इनसान को अपने तोर पर जायना कोई ना कोई काम करना होगा, जैसे, all human activities that cause the release of greenhouse gases should be stopped, and alternative solutions should be introduced, करें के जहां इनसानी सर्गर्मिया हैं, that cause the release of greenhouse gases, जिसके वाज़से greenhouse gases release होती है, should be stopped, इनको रोकना चाहिए, and alternative solutions should be introduced, इनके मतबादल जो जराय है solutions हैं, उनको मतारफ करवाना चाहिए, we should generate electricity using renewable resources हमें कहरें के, अब जो हम electricity use करते हैं, इसको renewable resources के जरिए generate पैदा करना चाहिए, like wind energy, solar energy, and geothermal energy, कहरें के, जैसे wind energy, हवा से बिजली पैदा करना, solar energy, सूरज की जो रोशनी है, इससे बिजली पैदा करना, and geothermal energy, पानी से बिजली पैदा करना, recycling can help us a lot in leading with this monster, करें के चीज़ों को recycle, यानि के एक चीज़ को दोबारा से इस्तमाल करते हैं, हम इस मसले को हल कर सकते हैं, यानि के इस बहुत बड़े जो monster है, इसके साथ हम काबला कर सकते हैं, we should create awareness in public about the ill effects of global warming, करें के हमें लोगों में इस चीज़ की अगाही पैदा करने चाहिए, कि global warming के जो हमारे ओपर side effects हैं, वो किस तरह से असर अंदाज हो रहें, and how to control it, और इसको हम कैसे काबू कर सकते हैं, if we do not take precautionary measures, अगर हमने एहत्याती तदाबियों इस्तवालना कि it will be fatal for all living creatures, तो ये तमाम इनसानी जिंदगियों ये जानदानों के लिए बहुत थतर्नाक थाबित होगी on earth, जमीन पर, we should contribute to eradicating the causes of global warming, हमें global warming को काम करने के लिए अपना अपना गिर्दार अदार करना होगा, in this way we will make the earth a safer place to live in, इस तरह से हम इस जमीन को अपने रहने के काबिल बना सकते हैं, तो इसलिए तरह हमने पढ़ा है, कि global warming और climate change ये इंटर रिलेटिद हैं, यानिके अगर global warming में अधाफा हो रहा तो climate भी change होगा, climate change हो रहत तो global warming में भी effect होगा, और इसकी वज़ुहात हमने पढ़ी हैं, इसको overcome करने के हमने जो इत्यती तदार भी रहे हैं, किस तरह से हम इनको काम कर सकते हैं, और साथ हमने पढ़ा है, कि इसको हम एक ही दफ़ा में इसको काम नहीं कर सकते हैं, वलकि इसको कंट्रोल करने के इसको काम करने के लिए हर बंदे को अपना लाइदा से किर्दार अदा कर रहा है, ठीक है, पेज नंबर 61 पे टू थ्री पराग्राफ्स है जिनके आपने ग़र में रिडिंग करने हैं, अज ट्रांस्लेशन जी आज का आपका लेसन है, अलाफीज